एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। तो आज की जो वीडियो है वो आपके रिक्रूटमेंट से रिलेटेड है, पीजीटी रिक्रूटमेंट हरियाणा के अंदर, ठीक है। पीछे भी टीजीटी की वैकेंसी निकली हुई थी जिसका क्या हाल हुआ आप सभी को पता है। तो पीजीटी का रिक्रूटमेंट इन्होंने फिर से जारी कर दिया है। अब ये वीडियो बनाते हुए मुझे अच्छा भी लग रहा है और मुझे जो है अच्छा नहीं भी लग रहा है, क्योंकि जिस हाल में इन्होंने वैकेंसीज निकाली है ना, उस हाल में तो बस क्या ही बताऊँ कि बहुत सारे कैंडिडेट है कि जो HTET का एग्ज़ाम जो है वो क्लियर करके बैठे ना जाने कितने सालों से कि वैकेंसी आएगी, और बहुत सारी पोस्ट है जिसमें से इन्होंने वैकेंसी को ही हटा दिया है। तो अभी इस पूरे इसमें देखेंगे कि भाई क्या चीज़ है, तो वो लोग खुश हो जाइए जिनके लिए वैकेंसी है। अपनी तैयारी को आप अच्छे और भी फर्दर अच्छे तरीके से करना शुरू कर दीजिए। तो अभी देख लेते हैं इसमें दिया क्या गया है। देखिए, पहले जो रिक्रूटमेंट कराता था वो hssc कराता था, लेकिन अब की बार जो पीजीटी वाली पोस्ट की रिक्रूटमेंट, रिक्रूटमेंट कौन करवा रहा है, hpsc, ठीक है, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन करा रहा है। टोटल जो पोस्ट है इन्होंने बताई है फोर फोर सेवेंटी सिक्स बताई है, ठीक है, पीजीटी पोस्ट के लिए है ये। नेक्स्ट है आपका कब से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो आप लोग कब से अप्लाई कर सकते हैं, आप लोग यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं दिसंबर बारह से, ठीक है, दिसंबर बारह से आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, बारह दिसंबर दो हज़ार बाईस से, यानी कि नेक्स्ट मंथ में आपका ये डेट आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। बात करो अगर फीस की, तो देखिए यहाँ पे इन्होंने फ़ीस मांग ली है आपसे कि भाई अगर आप मेल कैटेगरी है, जनरल मेल अदर स्टेट से, तो आपको हज़ार रुपये यहाँ पे पे करना पड़ेगा। जनरल फीमेल, ठीक है, अदर स्टेट फीमेल अगर आप हैं और ये सारी कैटेगरी है तो आपको ढाई सौ रुपये यहाँ पे पे करना है। फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए कोई भी यहाँ पे पेमेंट नहीं है और पेमेंट का मोड है वो ऑनलाइन इन्होंने बताया है। अप्लाई जो डेट स्टार्ट है नवंबर ट्वेंटी वन है और लास्ट डेट है बारह दिसंबर। I think मैंने ऊपर अप्लाई डेट बता दिया है, लेकिन आप ध्यान रखेंगे जो इक्कीस नवंबर है वो आपका अप्लाई स्टार्ट डेट है और आपका जो लास्ट डेट अप्लाई वो है दिसंबर बारह, ठीक है। एग्जाम डेट इन्होंने फरवरी टू टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, अब ये पता नहीं कुछ भी हो सकता है इधर, ठीक है, फरवरी two two thousand twenty three. Post detail eligibility qualification देख लीजिए भाई, जो आप लोगों को HTET तो क्वालिफाई आपका होना ही चाहिए, तो आपको बताने की भी जरूरत नहीं है, भी आपके पास HTET का सर्टिफिकेट होना चाहिए। एज की रिक्वायरमेंट है अठारह से बयालीस साल के बीच में अगर आप हैं और आपका जो एज कैलकुलेट, जिसको लगता है ना कि भाई मेरी एज हो गई है या फिर मैं चेक कर लूँ, तो आप लोग बारह दिसंबर से जो है डेट कैलकुलेट कर लेना, बारह के बाद आपकी जो डेट है इससे ज़्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप लोग अपनी जो है वैकेंसीज देख लीजिए। वैकेंसी क्या है, अब सेम है, रेस्ट ऑफ हरियाणा में वैकेंसी है और मेवात कैडर में वैकेंसी है। मेवात को छोड़ करके जो भी हरियाणा का स्कूल है हिस्सा आता है वो आर ओ एच में आता है, ठीक है। तो पीजीटी कॉमर्स में आर ओ एच की वन एटी वैकेंसी है, मेवात कैडर में सेवन वैकेंसी है। मेवात और आर ओ एच में डिफरेंस ये है, I think आपको ना सैलरी का भी डिफरेंस है थोड़ा सा, और ना आपको क्या बोलते हैं इधर मेवात में ना आपको ट्रांसफ़र नहीं होगा, आपको मेवात में ही आपको जॉब करनी पड़ेगी, जबकि आर ओ एच में ना आपका ट्रांसफ़र कहीं भी हो सकता है, ठीक है, हरियाणा में ही कहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर मेवात में अगर आप जाते हैं तो आपको मेवात की मेवात में ही जॉब करनी पड़ेगी।
पीजीटी कंप्यूटर साइंस देखेंगे, कंप्यूटर साइंस की बहुत अच्छी बम्पर भर्ती है, जो भी बच्चे पास है ना सभी इस फॉर्म को भर देना। 1633 है, मेवात में 78 है, फाइन आर्ट्स की 580 17 है, हिस्ट्री है 220 53 है, मैथ्स है 250 आरओएच में और 65 है, पीजीटी म्यूजिक है 80 और आरओएच में और सॉरी मेवात में है 3, फिजिकल एजुकेशन 680 है, मेवात में है 45, PGT political science two forty two forty है, मेवात में 47 है। ऐसे ही आप लोग फर्दर ये सारी चीज़ें देख लेंगे। और देखिए इधर जो मैंने पीछे वीडियो बनाई थी सेम वही है, बायोलॉजी का, केमिस्ट्री का, इकोनॉमिक्स का, English, geography, Hindi, home science, physics, psychology, sociology, इन सभी का, उर्दू का, इन सभी का आपका जो आर ओ एच है इसमें कोई वैकेंसी नहीं है। आप लोग किस में फिल कर सकते हो, आप लोग मेवात कैडर में फिल कर सकते हो, ठीक है। तो जो लोग मेवात में इंटरेस्टेड है ना, आप इसमें यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हो। आप ले आप लोग के लिए आर ओ एच में कोई भी स्थान यहाँ पे नहीं है, इसलिए मैं बोल रही थी कि पता नहीं क्यों बहुत अजीब सा लग रहा है। नेक्स्ट देखेंगे, देखिए सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही है। सब्जेक्ट वाइज अगर आपको अच्छे से दिखाई दे रहा है तो यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे देख लो भाई, जो आपकी कैटेगरीज ना आप उस हिसाब से भी देख सकते हो। कॉमर्स की टोटल है 180 यहाँ पे दिखाई रखी है, जनरल की है 99, एससी की है 36, बीसीए 18 है, बीसीबी 9 है। तो आप जो भी जिस भी फर्दर आप कास्ट से हो आप वो भी देख सकते हो इधर, ठीक है। ये आप आराम से जो है इन सबको पढ़ सकते हो। उसके बाद मेवात कैडर के लिए भी आप लोग देख सकते हो। बायोलॉजी के लिए आप लोग देख लीजिए, जनरल थर्टी थ्री है, थर्टी थ्री है, एससी के लिए 12 है, बी सी ए 6 है, बी सी बी 3 है ना। आप लोग ऐसे ना फर्दर इन सभी के लिए अच्छे से क्या देख लीजिएगा, आपकी जहाँ पे भी जो भी पोस्ट बन रही है, अपना जो फॉर्म है आप लोग उसमें क्या कर सकते हो, भर सकते हो। नेक्स्ट है सिलेक्शन प्रोसेस कैसा होगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपका रिटन एग्जाम होगा, इंटरव्यू होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन के बेस पे आपका क्या होगा, सिलेक्शन यहाँ पे होगा। How to apply for HPSC PGT vacancy 2022, आपको ये स्टेप जो है फॉलो करना। एलिजिबिलिटी आप लोग चेक करेंगे पहले, ठीक है। उसके बाद ये आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है। उसके बाद आप लोगों को जो भी अपनी फ़ीस है, अपना फ़ोटोज़ वगैरह जो भी है ना, जो भी एक्स वाई जेड प्रोसेस होता है आपको वो सभी करना है। तो यही थी आपके लिए जानकारी इधर इस वीडियो में। सो इतनी ही जानकारी थी आप लोगों के लिए कि भाई आपकी जो वैकेंसीज है इन्होंने पीजीटी के लिए भी जारी कर दी है। पीछे जो है टीजीटी का भी किया था जिसका अभी कोई भी नाम निशान है नहीं, ठीक है। तो आप लोग जो भी कैंडिडेट हो, अगर आपका HTET अगर आप क्वालिफाई हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं और आपको ज़रूर इस फॉर्म को भरना चाहिए। अगर आपके जो किसी भी फील्ड में अगर आपका है आरओएच में या फिर आप मेवात में अगर आते हैं, आपको जाना है तो आप वहाँ पे अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही है। Thank you, thanks for watching me.